एक बार एक भिखारी अपने जीवन से परेशान हो चुका था क्योंकि उसे अपने जीवन को चलाने के लिए भीक मांगना पड़ता था। इसी बात को लेकर वह दुखी रहता और दिन भर यही सोचता कि उसकी जीवन में बदलाव कैसे आएगा। यह सोचकर वह निराश हो जाता। वह हर दिन देखता कि बहुत सारे लोग निराश होकर आँखों में आसुलिये लोग और विभिन चिन्ताओं से परेशान लोग गौतम बुद्ध की तरफ जाते और वापस लोटते समयवे लोग बहुत ही खुश होते थे। वह बिखारी यहां नहीं समझ पा रहा था कि गौतम बुद्धून के साथ ऐसा क्या करते थे कि वे बेहत खुश हो जाते थे। वापस लोटते हुए लोगों के हागों में ना तो धेर सारे पैसे होते थे ना ही सोने चांदी तो फिर ऐसा क्या होता था कि लोग बुद्ध के पास से लोटे वकट इतना खुश होते थे। यह सब सोचकर वहाँ बिखारी भी निरने लिया कि वहाँ भी महात्पा बुद्ध के पास जाएगा और देखेगा कि ऐसा वहाँ क्या हो रहा है कि दुखी लोग उनके पास जाकर खुश हो जाती हैं। वहाँ बुद्ध से मिलने के लिए उनके पास चल पड़ा। जहां बुद्ध मौजूद थे वहाँ बहुत लंबी कतार लगी हुई थी तो वहाँ भिखारी भी कतार में लग गया। कतार में लग कर वहाँ अपनी बारी का इंतजार करने लगा। देखते ही देखते उसकी बारी आई और उसने बुद्ध से कहा बुद्ध मैं बहुत ही गरीब हूँ। मेरे पास कुछ भी नहीं है। मुझे अपना जीवन चलाने के लिए भी दूसरों से भीक मांगनी पड़ती है। अब आप ही बताये कि मैं अपने जीवन को कैसे बहतर कर सकूँ। यह सब सुनकर बुद्ध ने कहा तुम गरीब नहीं हो। तुम्हें ऐसा लगता है क्योंकि आज तक कभी तुमने किसी के लिए कुछ भी नहीं किया। ना ही तुमने कभी किसी को दान दिया। ना ही तुमने दूसरों के लिए कुछ किया। यह सब सुनकर भिका बिखारी के मन में एक आशंता जाग उठी। अपनी आशंता को दूर करने के लिए भिखारी ने पूछा मैं तो एक भिखारी हूँ। मैं लोगों को दान कैसे दे सकता हूं और कैसे लोगों की सहायता कर सकता हूं। मुझे तो खुद अपना जीवन चलाने के criticism है। यहाँ सब सुनने के बाद गौतम बुध थोड़ी देर चुप रहे और फिर उसे बोले तुम्हारे पास हाथ है जिससे तुम लोगों की सेवा में लगा सकते हो और दूसरों का भला कर सकते हो. इसके अलावा तुम्हारे पास मुह है जिससे तुम लोगों से अच्छी-अच्छी बाते कर सकते हो और दूसरों का हौसला बढ़ा सकते हो यह सब करके भी तुम दूसरों की सहायता कर सकते हो जरूरी नहीं के दान सिर्फ पैसों से किया जाए उपर वाले ने अगर किसी को पूर्ण थच्छा शरीर दिया है तो वह गरीब नहीं है वह बस दिमाग से गरीब है उसे इस विचार से हटकर दूसरों की सेवा में लगाना चाहिए बुद्ध की यह सब बाते सुन लेने के बाद वह बिखारी बहुत ही ज्यादा खुश हो गया और उसका मन अब संतुष्ट था Moral of the story हम सब इस बात की चिन्ता में समय बर्बाद करते हैं कि हम गरीब हैं लेकिन यह सत्य नहीं है सत्य तो यहा है कि जब तक हमारा शरीर पूरी तरह से बहतर है तो हम उसका उप्योग करके आगे बढ़ सकते हैं और खुद के जीवन को बहतर बना सकते हैं अगर कोई व्यक्ती सिर्फ अपने गरीबी पर ध्यान दे और उसे बदलने की कोशिश ना करे तो वह मूर्ग है इसके अलावा हमें इस कहानी से यह भी सीख मिलती है कि दान सिर्फ धन का ही नहीं शिक्षा, भोजन, अच्छे विचार, आदी का भी किया जाना जरूरी है अगर आपके पास धन नहीं है तो आप शिक्षा का दान कर सकते हैं या फिर आप दूसरों के लिए अच्छे विचारों का भी दान कर सकते हैं इससे समाज बहतर होता है